तो ये गाजर लेके आए, छोटी सी गाजर, बहुत ही साइज में छोटी सी है। टेस्ट करेंगे, आपको बताएंगे कैसी है यहाँ की गाजर। क्या नाम है बेटा आपका?
संतोषी कुजूर।
कुजूर नाम है। आप कौन सी क्लास में पढ़ती हो?
इलेवेंथ में।
ये मिट्टी से बना हुआ जो बोलते हैं ना, गांव की मिट्टी, हमारे देश की मिट्टी। हाँ, खेत से सब्जी लेके आए। देखिए यहाँ पे ये मूली है और ये जो है पूरा बना हुआ है बीम।
बीम।
तो ये बीम है दोस्तों। जोहार, कैसे हो बेटा?
ठीक है,
ठीक है, हम भी ठीक है।
ये पत्ता है जिसको जलाते हैं।
पत्ता है, अच्छा, इसको जलाते हैं। तो ये ओ my God, तो ये पत्ता है, इसको चूल्हे के ऊपर जो है जलाया जाता है और उसके ऊपर जो है खाना बनता है।
हाँ, इससे खाना बनता है। हाँ,
तो ये भी एक अच्छी बात लगी मुझे कि अभी हम लोग जो शहरों में रहते हैं, गैस की टंकी होती है, तो गैस वाला खा खा के हमारी गैस में भी ना जाने कितनी गैस बन जाती है। विनय भाई को ठंडी ज़्यादा लग रही है शायद।
हम लोग हम लोग का भाषा में उसना बोलते हैं।
उसना,
हाँ, उसना चावल बोलते हैं।
अब भी हम आए यहाँ पे, <clears throat> ये जो है आंटी जी इनके यहाँ पे कल आए थे। तो यहाँ पे हमारे जो विनय भैया हैं, ये आज सुबह में आपने जो वीडियो में आगे देखा होगा, जो हम खेत में गए थे तो वहाँ पे हल जोता था, मैं हल लेके गया था सुबह। तो ये गाजर लेके आए, छोटी सी गाजर, बहुत ही साइज में छोटी सी है। टेस्ट करेंगे, आपको बताएंगे कैसी है यहाँ की गाजर। अभी तक जो शहरों में खाई उसमें और इसमें काफ़ी फ़र्क है। ये एकदम नेचुरल, मतलब यहाँ के गांव के अंदर, जो झारखंड के अंदर बहुत प्यारी है। चलिए गाजर खाते हैं, फिर बाजर बजाते हैं। तो अभी हम आए हमारे विनय भाई के यहाँ पे। विनय भाई, जैसे आपने देखा नारायण जी की जो गुड़िया है वो आर्मी ऑफिसर बनेगी। विनय भाई की गुड़िया उनसे जानते हैं। क्या नाम है बेटा आपका?
संतोषी कुजूर।
हाँ, एक मिनट। संतोषी कुजूर नाम है। आप कौन सी क्लास में पढ़ती हो?
इलेवेंथ में।
इलेवन में पढ़ती हो। आपका ड्रीम क्या है? आप बड़ी होके क्या बनोगी?
Indian army.
Oh my God, आप भी गुड्डू की दोस्त हो, फ्रेंड हो, है ना?
हाँ।
गुड्डू ने भी यही बोला, आप वो भी इंडियन आर्मी। आप झारखंड के बच्चे, मतलब इंडियन आर्मी। अच्छा, इंडियन आर्मी में जाने की सोच कहाँ से आई आपके मन में?
देश का मतलब रक्षा करने के लिए।
देश का रक्षा करने के लिए। अच्छा, इंडियन आर्मी जो होते हैं वो क्या करते हैं, मतलब देश की रक्षा कैसे करते हैं?
दिन रात
बिल्कुल बिल्कुल, बॉर्डर में रह के।
बॉर्डर में रह के।
तो दिन रात जो है बॉर्डर में रह के जो है इंडियन आर्मी जो है देश की रक्षा करते हैं। बहुत ही अच्छी बच्ची है गुड़िया, और इलेवन क्लास है ना, इलेवन क्लास में पढ़ती है।
हम्म।
हमारी शुभकामनाएं इनके साथ में है और ये पढ़ाई में आगे बढ़े और जीवन में आगे बढ़े, ऐसे ही हम ईश्वर से कामना करते हैं। ठीक है ना। चलो आप पढ़ाई कीजिएगा और इंडियन आर्मी में जाइएगा, देश का नाम रोशन करेगा।
हाँ।
मैं ऐसी गुड़िया के ऐसे बच्चों को मैं दिल से रिस्पेक्ट करता हूँ जो बच्चे इंडियन आर्मी में जाना पसंद करते हैं और देश की रक्षा करते हैं। और ये भी एक किसान की बेटी है, ये बात कहना चाहूँगा। जो हमारे विनय भाई है वो भी किसान परिवार से, और उनके बारे में अगर बात करूँ तो आज सुबह में मैंने जो हल उठाया था वो विनय भाई ने मुझे हल दिया था। तो आज मैंने खुद किसान वाली लाइफ जी है इस गाँव के अंदर। तो जय जवान जय किसान।
किसान।
हमारा हमारा बढ़िया है।
हाँ
आप अभी देखिए, ये हम आए विनय भाई के यहाँ पे। ये विनय भाई के घर से मैसेज है।
हाँ।
विनय भाई, क्या नाम है आपकी धर्म पत्नी का?
अग्नि उदय अग्नि उदय।
हाँ? अग्नि उरम।
हाँ।
तो आज इनका किचन, हालांकि मैंने आपको इससे अगले वीडियो में मैं जब आया था, दिन में आया था, तो मैंने इनका किचन रसोई घर बताया था, वो इधर है सामने वाला, वही ना।
हाँ। हाँ।
हाँ हाँ।
तो आज अभी चाय बनाएंगे तो मैं आपको बताऊंगा ये रसोई के अंदर कितनी मेहनत करते हैं। गांव के जो लोग होते हैं ना, मतलब बहुत दिल के साफ होते हैं, बहुत मेहनत करते हैं ये लोग। तो इनका रसोई घर अभी हम आपको बताएंगे कि रसोई में कैसे मेहनत करके बनाते हैं चाय वगैरह। इनका रसोई घर मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि पूरा जो बनावट है एकदम देसी मिट्टी से बना हुआ, जो बोलते हैं ना गाँव की मिट्टी, हमारे देश की मिट्टी। तो चलिए देश की मिट्टी के अंदर जो है आज चाय बनेगी। तो एक चाय वाला जो है देश चला रहा है और एक चाय वाले हमारे विनय भाई जो है झारखंड चला हुआ है। और आपका हालचाल क्या है?
सब ठीक है।
सब ठीक है एकदम? तबीयत वगैरह कैसी है आपकी, है ना?
<laughs> ठीक है।
तो ये हमारे जो विनय भाई है, इनके पत्नी जी है ये।
हाँ।
तो चलिए आपका किचन बताते हैं, रसोई घर। रसोई घर तो रसोई घर अभी जो है आपको बताते हैं रसोई घर।
बस ये क्या का देखिएगा।
और ये देखें, ये सब्जी है, ये विनय भाई के खेत की है।
हाँ।
आज सुबह जो हमने खेत बताया था ना, वहाँ खेत से सब्जी लेके आए। देखिए यहाँ पे ये मूली है और ये जो है पूरा बना हुआ है। ये कौन सा, इसको कौन सी साग बोलते हैं?
बीम।
बीम। तो ये बीम है दोस्तों, बहुत ही नेचुरल एकदम, मतलब जो है ताजी बीम।
हाँ। हाँ, दिख रहा है।
हाँ, हाँ, वीडियो कॉलिंग नहीं, ये पूरा वीडियो बनेगा, फिर वो चैनल पे जाएगा यूट्यूब पे, तो आप देख सकते हैं यूट्यूब के ऊपर।
वीडियो कॉलिंग किए हैं क्या? हाँ। हाँ, वीडियो बनेगा। हाँ। हाँ।
तो पूरा देश, मतलब जितने भी लोग हैं देश विदेश के लोग सब देखेंगे कि झारखंड में आपका घर कैसा है।
हाँ।
अभी आपका रसोई बताते हैं, देखिए ये रसोई है इनका, ठीक है ना।
हाँ।
तो चलिए आपको थोड़ा बताते हैं। देखिए ये मैंने कल भी आपको वीडियो में दिन में बताया था।
हाँ।
तो इस तरह का रसोई है, इसकी एंट्री जो है यहाँ से रहेगी। ये देखिए, तो ये है रसोई। और रसोई घर के अंदर कौन है? गुड़िया है, कौन है, है ना? अच्छा, जोहार, कैसे हो बेटा? ठीक है, हम भी ठीक है।
ठीक है, आप कैसे हैं?
तो ये देखिए ये रसोई है। और ये क्या पड़ा है इसके अंदर? ये
ये पत्ता है जिसको जलाते हैं।
पत्ता है। अच्छा, इसको जलाते हैं।
हाँ।
तो ये ओ my God, तो ये पत्ता है, इसको चूल्हे के ऊपर जो है जलाया जाता है और
हाँ, इससे खाना बनता है।
हाँ, चलाया जाता।
उसके ऊपर जो है खाना बनता है। तो ये भी एक अच्छी बात लगी मुझे कि अभी हम लोग जो शहरों में रहते हैं, गैस की टंकी होती है,
हम्म।
हाँ।
तो गैस वाला खा खा के हमारी गैस में भी ना जाने कितनी गैस बन जाती है।
हाँ।
फिर जाते हैं मेडिकल की दुकान पे, ये गैस की गोली दीजिए ना। तो मुझे लगता है आप लोगों को गैस की गोली लेने की जरूरत नहीं पड़ती होगी, है ना, क्योंकि आप गैस का उपयोग ही नहीं करते हैं, है ना, एकदम पूरा पत्तों से बताते हैं।
नहीं पड़ती है, नहीं पड़ती है। हाँ, नहीं करते हैं हम लोग, पोरा पत्थर से पकाते हैं। हाँ।
और आज सुबह मैंने भी चावल और भात, दाल भात खाया था, वो पत्ते के अंदर जो हरा पत्ता होता है ना, उसके अंदर।
हम्म।
तो यहाँ पे मतलब दो तीन दिन से हूँ मैं, मतलब, और कल लास्ट डे है मेरा यहाँ पे, तो काफ़ी मज़ा आने वाला है। और आपने वीडियो देखे काफ़ी सारी यहाँ की जानकारी आपको कैसी लगी, ठीक है। तो चलिए भी आंटी जी जो है इस किचन के अंदर जो है चाय बनाएंगे, हम चाय पियेंगे, तब तो हम बैठते हैं विनय भाई के साथ में, ठीक है।
हाँ। बैठ के।
जोहार, आप बनाइए चाय, पीते हैं फिर, ठीक है।
हाँ, जो। हाँ। हाँ।
तो चलिए ये जो है, विनय भाई को ठंडी ज़्यादा लग रही है शायद, <laughs> है ना? ठंडी ठंडी। तो अभी किचन के बाद जो है अभी हम आपको बता रहे हैं चावल। चावल में भी दो प्रकार के चावल होते हैं।
दो दो चावल दो हाँ दो चावल ये देखिए।
तो देखिए एक ये, एक ये वाले चावल है जो कि बड़ा दाना है ना, ये बड़ा दाना है बरोबर।
हाँ ये ये देखिए। बड़ा दाना है।
तो इसको कौन सा बोलते हैं बड़ा दाना? इसको
इसको इसको हम लोग हम लोग का भाषा में उसना बोलते हैं।
उसना, उसना चावल।
हाँ उसना चावल बोलते हैं। और इसको बोलते हैं ये पूरा व्हाइट है इसको बॉयल नहीं करते हैं नहीं उबालते हैं इसको।
जी जी। इसको उबालते नहीं है।
नहीं ये पूरा व्हाइट दिख रहा है ना ये इसको हम
अच्छा अच्छा,
ये अरवा
लोग अरवा बोलते हैं।
अरवा, अरवा बिल्कुल।
हम्म हम्म।
इन दोनों है तो दोनों नेचुरल मतलब है ना, है आपकी खेत की एक ही चीज़ है सब।
हाँ एक ही एक ही चीज़ है दोनों एक ही चीज़ है।
बिल्कुल।
बस तो ये उबाल उबाल के इसको बनाया गया है और इसको उबाला नहीं गया है।
अच्छा अच्छा, इसको अभी कच्चा ही है।
हाँ
अच्छा, और इसको उबाल करके मतलब जो है तैयार किया गया।
हाँ अब इसको है कि इसको हम चावल बना के खाते हैं ठीक ना?
अच्छा, चावल बना के।
और ये जो हुआ इसमें लगा दिया।
हम्म, जी जी।
हाँ इसमें छिलका वगैरह रोटी वोटी बनता है ये।
रोटी बनाते हैं भुस्सा बनाते हैं।
अच्छा, इसका रोटी वोटी बनता है।
हाँ
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो चावल है इसका रोटी वोटी बनता है, और ये वाले उबाल के ये चावल के, चावल के रूप में खाते हैं।
हाँ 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 हाँ।
बिल्कुल। अच्छा, इसका भाव में क्या डिफरेंस रह जाता है जब मार्केट में जाता है?
नहीं वैसा कोई डिफरेंस ना हाँ
सेम रहता है? बिल्कुल बिल्कुल। तो ये थे चावल के दो प्रकार जो कि आज हमने आपको बताए यहाँ पर, जो हमारे विनय भाई के यहाँ पे है।
अफसोस हो गया कि
यहाँ, यहाँ पर जो आंटी जी ने चाय बना दी है, वही लाल चाय बोलते हैं इसको, है ना?
हम्म
हम्म
लाल चाय, लाल चाय, और साथ में ये है, इसको क्या बोलते हैं, भुजा।
हम्म
हम्म मुरही।
इसको यहाँ पे भुजा बोलते हैं, चावल का मूढ़ी।
मुढ़ी चावल का मुढ़ी है चावल।
तो चलिए चावल का मूढ़ी और साथ में जो है लाल चाय का आनंद लेते हैं। ठंडी का मौसम है।